Hello friends, assessment year 24-25 के लिए itr के फॉर्म अभी से लॉन्च हो चुके हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, जो भी सुन रहा है वो शॉक्ड हो जा रहा है कि अभी तो तीन महीने अभी बचे हुए हैं और अभी तो जो लास्ट असेसमेंट ईयर है उसी की ड्यू डेट है थर्टी फर्स्ट दिसंबर और अभी से नेक्स्ट असेसमेंट ईयर के लिए भी itr के फॉर्म लॉन्च हो चुके हैं। इस बार सीबीडीटी ने एडवांस में नहीं, बहुत पहले, एडवांस से भी पहले नोटिफाई कर दिए हैं itr के फॉर्म। अब ये itr के फॉर्म इतनी जल्दी क्यों नोटिफाई कर दिए गए हैं, इसके बारे में कर लेते हैं थोड़ी सी चर्चा। देखिए, हर बार क्या होता है कि itr के फॉर्म नोटिफाई होते होते पहले तो क्या होता था कि अप्रैल मई में नोटिफाई होते थे और ड्यू डेट होती थी जुलाई में। तो ये होता था कि बहुत कम टाइम मिलता है प्रिपरेशन का कि आप इतना लेट itr देते हो और फिर थर्टी फर्स्ट जुलाई तक हमें फाइल करना होता है। तो कई बार क्या होती थी, ड्यू डेट भी इंक्रीज करनी पड़ जाती थी। इसीलिए इस बार गवर्नमेंट ने कुछ और प्लान किया हुआ है और एडवांस में ही itr के फॉर्म नोटिफाई कर दिए हैं कि अभी से आप अपनी प्रिपरेशन, क्या-क्या यहाँ नई इंफॉर्मेशन हमने मांगी है, क्या-क्या इंफॉर्मेशन आपको हमें रिपोर्ट करनी है itr फॉर्म के थ्रू, आप अभी से अपना पूरा प्रिपरेशन कर लो। और उसी सीरीज में न्यू itr लॉन्च हो चुका है, इसमें क्या चेंज हुआ है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सीधे आपको लेके चल रहा हूं मैं नोटिफिकेशन की तरफ। तो ये है नोटिफिकेशन जिसके थ्रू लॉन्च हो चुकी है हमारी itr 1 और itr 4 का फॉर्म। ठीक है, ये जो नोटिफिकेशन आया था ये 22 दिसंबर को आया है, ये ऑफिशियल गैजेट है। ठीक है सर, आइए 24-25 असेसमेंट ईयर के लिए ये है itr 1। देखते हैं इसमें क्या चेंज है। itr itr 1 हम कब फाइल करते हैं? जब हमारी इनकम होती है up to 50 lakh, up to 50 lakh. किन सोर्स से? सैलरी से, हाउस प्रॉपर्टी से, वो भी वन, अदर सोर्स से, और अगर हमारी एग्रीकल्चरल इनकम 5000 तक है तो। कई बार क्वेश्चन आता है कि सर मेरी सैलरी इनकम 3-4 लाख है, लेकिन मेरी जो एग्रीकल्चर की इनकम है वो है सर 2 लाख या 1 लाख, तो क्या सर मैं itr 1 फाइल कर लूं? देखिए सर फ्रेंड्स, अगर आपकी एग्रीकल्चर की इनकम वो ज्यादा है किससे, 5000 से, तो फिर आप itr 1 फाइल नहीं कर पाएंगे। बहुत ही सिंपल है, itr 1 आप फाइल नहीं कर पाएंगे, भले ही आपकी सैलरी इनकम कितनी भी क्यों ना हो। फिर आपको itr 2 फाइल करना पड़ेगा। और कौन फाइल नहीं कर पाएगा? जो इंडिविजुअल किसी कंपनी में डायरेक्टर है या उसके पास कोई अनलिस्टेड इक्विटी शेयर्स वगैरह हैं या उसका टीडीएस कटा हुआ है 194 एन में, कैश विड्रॉल वाला। अब ये सब हमने अपने itr फाइलिंग कोर्स में डिस्कस कर लिया है। अभी हम लोग सीधे चलते हैं कि सर इसमें चेंज क्या हुआ है। तो देखिए पूरा फॉर्म तो सेम है, कोई चेंज नहीं हुआ है, एक लेकिन चेंज हुआ है छोटा सा, और ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है।
ए ट्वेंटी में देखिए, do you wish to exercise the option under section 115 BAC 6 of opting out of new tax regime. अभी तक क्या माना जाता था कि आप ओल्ड रिजीम में हैं बाय डिफॉल्ट। आने वाले असेसमेंट ईयर में यह माना जाएगा कि आप by default new tax regime में हैं। तो अब आपको बताना है कि क्या आप ओल्ड में रहना चाहते हैं, तो ओल्ड में रहने के लिए आपको न्यू टैक्स रिजीम से, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं, आपको ऑप्टिंग आउट करना पड़ेगा। मतलब ये मानेगा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट कि आप by default new tax regime में हैं, और अब अगर आपको ओल्ड में जाना है तो यहां पर ऑप्टिंग आउट का ऑप्शन है, यस और नो, ये आपको टिक करना पड़ेगा। अगर आपने गलती से ये यहां पर नो मतलब यस नहीं किया तो फिर भैया आपको माना जाएगा कि आप न्यू टैक्स रिजीम में हैं, फिर आप कोई डिडक्शन वगैरह क्लेम नहीं कर पाएंगे। तो इस बात का ध्यान रखना है। अगले आने वाले असेसमेंट ईयर से ये एक, आप इसको छोटा बट बहुत बड़ा चेंज कह सकते हो, बिकॉज इससे आपकी जो टैक्सेबिलिटी है, जो टैक्स पेमेंट का अमाउंट है, वो चेंज हो सकता है। ठीक है, और सेम चेंज उसके अलावा itr 1 में और कोई चेंज नहीं है। itr 1 जैसे असेसमेंट ईयर 23-24 के लिए था, वैसे ही असेसमेंट ईयर 24-25 के लिए भी है। ठीक है, तो यहां पर कोई चेंज नहीं है। अच्छा सर, अब आ जाते हैं itr 4 में। तो क्या itr 4 में कोई चेंज हुआ है? तो देखिए सर, itr 4 में भी कोई ऐसा चेंज नहीं है, इसमें भी बस सेम क्या चेंज हुआ है, न्यू टैक्स रिजीम और ओल्ड वाला। यहां पर भी हमें क्या करना है, ऑप्ट आउट करना है कि अगर आप ओल्ड टैक्स रिजीम में रहना चाहते हैं तो फिर आपको ऑप्ट आउट करना पड़ेगा न्यू टैक्स रिजीम से, यस और नो। तो अगर अभी मैं बात करूं, अभी जो फॉर्म नोटिफाई किया गया है उसके हिसाब से itr 1 और itr 4 में यही एक चेंज किया गया है। हालांकि देखिए ये अभी से नोटिफाई तो हो गए हैं itr फॉर्म, बट ये एकदम फाइनल नहीं है। हो सकता है आने वाले टाइम में नया फॉर्म नोटिफाई हो जाए विद न्यू चेंजेस, लेकिन अभी क्योंकि यही फॉर्म नोटिफाई है तो हम ये मान के चलेंगे कि हाँ यही फॉर्म फाइनल होने वाला है। अब इसके हिसाब से हमें प्रिपरेशन करनी है, जो भी आने वाला 2-3 महीने बचे हुए हैं, कैसे इनकम कहाँ रिपोर्ट करनी है, कितना दिखाना है, वो सारी चीज़ें। तो एडवांस में itr के फॉर्म नोटिफाई हो गए हैं, ये अच्छी बात है। ये नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं इनकम टैक्स की वेबसाइट से, अच्छे से इसको रीड कर लीजिए। मैंने आपको बता दिया कि क्या चेंज है, उसके अलावा ऐसा सच कोई चेंज नहीं है। और ऐसे ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग videos के लिए CA Mitra24 को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।